Hey everyone, welcome to my channel, मैं हूँ अंकीता और आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल साइनिंग सिकर्ट्स में Guys, विंटर्स आते ही हमें जो सबसे ज़्यादा परिशान करती है वो है हमारे स्किन की ड्राइनस और हम ये सोचते रहते हैं कि विंटर्स में कौन सी ऐसी चीज यूज करें जिसे हमारी स्किन सौफ्ट सपल बन जाए हमारी स्किन ड्राइ और पैची ना नज़र आए बहुत लोगों को स्किन ड्राइनस की भी प्रॉब्लम रहती है तो आज मैं आपके लिए एक DIY face wash powder लेकर आई हूँ जिसे विंटर्स में आप अपने रूटीन में जरूर शामल करें ये आपके स्किन के ड्राइनस को दूर करके स्किन को सौप्ट सपल बनाएगा ड्राइनस को दूर करेगा स्किन पर विंटर्स में भी रेडिन ग्लो लाएगा तो चलिए देख लेते हैं इस DIY face wash powder को बनाने के लिए हमें किन-किन चीजों की जवरत है तो इसके लिए हमारा first ingredients है बेसन बेसन एक mild face wash ही है बेसन हमारे चेहरे को साफ करता है oil को remove करता है दाग धबो को reduce करता है तो हम यहाँ पर 1 tablespoon बेसन ले लेंगे अब हमारा next ingredients है मसूर दाल का powder मसूर दाल हमारे दाग धबो को reduce करने में बहुत effective माना जाता है हमारा next ingredients है मुलतानी मिटी यह skin को tight बनाता है open pores को shrink करता है चेहरे को बेदाग बनाता है यहाँ पर 1 tablespoon मुलतानी मिटी ले लेंगे next इसमें जाएगा sandalwood powder जी हाँ चंदन powder हमारे skin की aging को delay करती है pimple acne को दूर करती है scarks को remove करती है skin को soft supple बनाये रखती है और tan को भी remove करती है तो यहाँ पर 1 tablespoon के आसपास चंदन powder भी ले लेंगे हमारा next ingredients है coffee coffee powder skin brightening में help करती है साथी skin के दाग धबों को भी reduce करती है और चेहरे के glow को बढ़ाती है तो half tablespoon coffee powder डाल देंगे और हमारा last ingredients है healthy healthy हमारे skin के दाग धबों को light करके skin complexion को improve करती है इन सब को अच्छे से mix करके एक air tight container में रख लेना है इसे आप one month तक आराम से store कर सकते है चलिए अब बात कर लेते हैं इसे लगाना कैसे है जिनकी भी skin oily है वो इसे rose water के साथ mix करके लगा सकते है normal skin वाले इसे दही के साथ mix करके लगा है और जिनकी भी skin sensitive है वो इसे दूद के साथ mix करके लगा है इसे mix करके एक मिनिट तक अपने face पे लगा कि हलके हाथों से massage करते हुए इसे धो लेना है अगर आपके पास time है तो आप इसे 3-4 मिनिट face पे रख सकते हैं वरना एक मिनिट में इसे धोले ये face wash आपकी skin को dull नहीं होने देगा skin पर हमेशा glow बनाए रखेगा इस face wash को लगाने के बाद अपने skin को moisturize करना बिलकुल ना भूले winters में skin को extra nourishment की जड़त होती है तो जब भी आप कुछ भी face पे apply करें तो उसके बाद skin को moisturize करना बिलकुल ना भूले I hope आज की वीडियो आपके लिए helpful रही हो अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो एक like ज़रूर करें और मेरे चैनल को subscribe करना बिलकुल ना भूले Thank you so much guys for watching my video